दोस्तों, आपने इलेक्ट्रीशियन हो और आपको मालूम नहीं है कि यहाँ से यहाँ तक का साइज़ वायर कैसे किया जाता है एक पॉइंट का, और गलती कर देते हो आप, बहुत ज़्यादा वायर का वेस्टेज कर देते हो। तो प्रॉपरली मैं आपको साइज़ करना सिखाऊँगा और किस तरीके से, और 100% आप देखिएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं स्प्रिंग वायर को उस बोर्ड में डाल रहा हूँ जिस बोर्ड के अंदर आपको वह पॉइंट लेके आना है। तो मैं यहाँ पे लेके आ जाता हूँ और यहाँ पे आपको एक वायर का बॉक्स लेना है, यानी कि उस लाइट के लिए जो एक एम एम का होता है, ठीक है। तो उस एक एम एम के वायर को बॉक्स के अंदर से निकाल करके आपको स्प्रिंग के अंदर बांध देना है। ओके, अब यहाँ पे आपको इसे वापस से खींच लेना है स्प्रिंग को, और यह जो वायर है यहाँ फैन बॉक्स के अंदर आ जाएगा। ओके, यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं इस वायर को फैन बॉक्स के अंदर गांठ लगा दूंगा, जिससे ये फैन का वायर बन जाएगा, यानी कि यहाँ पे फैन का पॉइंट तैयार हो चुका है। बट यहाँ से जो स्विच बोर्ड के अंदर जा रहा है वह साइज एकदम परफेक्ट करना है स्विच बोर्ड को। ओके, तो यहाँ पे कट कर देना है इस वायर को। तो यहाँ स्विच बोर्ड से एक्स्ट्रा वायर को कट करके हम इस वायर को दोबारा वापस खींच लेंगे। इस तरीके से आपको परफेक्टली साइज तो मिल जाता है एक वायर का। अब इस तरीके के मल्टीपल्स वायर, यानी कि जितनी लाइटें होती है हमारे छत के अंदर और दीवारों के अंदर, उन सभी का साइज कैसे करते हैं परफेक्ट, चलिए देखते हैं। यहाँ पे दो बॉक्स के अंदर से दो वायर निकालेंगे, जिसमें एक होगा न्यूट्रल और एक होगा पॉइंट। तो स्प्रिंग की मदद लेनी पड़ेगी आपको। यहाँ पर स्प्रिंग आपको उस लाइट बॉक्स में डालना है जहाँ पे उस वायर को पहुँचाना है, ठीक है। अभी वायर को कट नहीं करना है, बिल्कुल भी साइज नहीं करना है, आपको डायरेक्टली इस स्प्रिंग को लाइट बॉक्स में डालना है और इस स्प्रिंग की मदद से आपको फैन बॉक्स के जरिए आप इन दोनों वायरों को पहुंचा दे। थोड़ा एक्स्ट्रा इस तरह से डालिए, बिल्कुल टेप वगैरह नहीं लगानी है आपको, ठीक है। तो इस वायर जो दोनों वायर है इनको खींच करके लाइट बॉक्स तक पहुंचा दे। लाइट बॉक्स में बहुत सारा खींच लेना है, बट यहाँ पे आपको क्या करना है, उतना ही गांठ लगाए जितना आपको वायर बाहर की तरफ चाहिए। बस यहाँ पे गांठ लग गया। अब मैं वायर को खींचता हूँ तो यहाँ पे जितनी मुझे रिक्वायरमेंट वायर की होती है लाइट लगाने के लिए, वह वायर आ चुका है। अब यहाँ पे मैं खींच चुका हूँ वायर को। इनमें से एक येलो कलर का वायर जिसको मैंने न्यूट्रल बनाना है, तो उस वायर को मैं यहाँ पे कट कर दूंगा, क्योंकि न्यूट्रल स्विच बोर्ड तक मुझे पहुँचाना नहीं है, यहीं पे जॉइंट करना है, ठीक है। और लेकिन यहाँ पे जो पॉइंट है, हमने जो फैन के लिए आ, साइज करके निकाला था एडवांसली, उस वायर को इसी वायर के साथ में साइज कर लेना है। यानी कि जो फैन का वायर है उसको लाइट वायर से साइज करके बराबर मात्रा में इस तरह से काट देना है। तो यहाँ पे परफेक्टली साइज हो जाता है और यहाँ पे कम से कम समय आपको लगने वाला है। तो इस तरह से जितने भी लाइट छत में और दीवारों के अंदर है उन सभी के पॉइंट आपको साइज कर लेने हैं इस तरीके से, और परफेक्टली साइज हो गया। अब यहाँ पे हम इसको स्विच बोर्ड में पहुँचाएंगे। तो यहाँ पे अब इन सभी को न्यूट्रल भी तो देना है, क्योंकि एक न्यूट्रल की मदद से ये सारी लाइटें चलेगी। तो आपको एक येलो कलर का या अदर जो भी आप कलर यूज़ लेते हैं वह एक वायर एक्स्ट्रा डाल देना है, ठीक है। और टेपिंग अच्छे तरीके से यहाँ पे कर दीजिए, सभी वायरों को आपस में मिला दें। ओके, अब यहाँ पे इस वायर को स्प्रिंग के माध्यम से खींचना है, तो स्प्रिंग जो है हमने डाल दिया। तो यहाँ पे इसको सेट करेंगे स्प्रिंग में और अच्छे तरीके से टेप लगा देंगे, जिससे खींचने में स्प्रिंग ना खुले, ठीक है। तो अब यहाँ पे मैं इस वायर को उस स्विच बोर्ड के अंदर खींच दे रहा हूँ, कुछ इस तरीके से जितने भी वायर हैं अच्छे तरीके से वापस खिंच जाएंगे। मैं सिर्फ यहाँ पे पॉइंट्स और न्यूट्रल की बात कर रहा हूँ। न्यूट्रल फेज, इन्वर्टर, ये सर्किट लाइन अलग होती है, ये भी डालनी पड़ती है, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले आप देख सकते हैं अच्छे तरीके से इनको एडजस्ट कर दीजिए, इन सभी वायरों को अच्छे तरीके से बैठा दे फैन बॉक्स के अंदर। अब ये येलो कलर का वायर, इसको मैंने न्यूट्रल बनाया था, तो इसको मैं कट कर दूंगा यहीं पे। तो यहाँ से कट करने का मतलब ये होता है कि जितने भी लाइट के और फैन का जितना भी न्यूट्रल है वह सभी न्यूट्रल आपस में कनेक्ट होंगे। मैं आपको बताता हूँ, ये जो न्यूट्रल आपको नज़र आ रहे हैं, इन सभी न्यूट्रल को आपस में कनेक्ट कर दें। न्यूट्रल का कलर कोई भी हो सकता है, आप रेड भी डाल सकते हैं, ब्लैक भी डाल सकते हैं, मतलब ये सिस्टम न्यूट्रल होता है, यह है मेन न्यूट्रल नहीं होता है। इससे सिर्फ लाइट बल्ब फैन वगैरह चलने वाली है। एक एक्स्ट्रा वायर को ज्वाइंट कर दीजिए इस तरीके से और थोड़ा एक्स्ट्रा कट कर लीजिए। अब ये क्यों, मैं आपको समझाता हूँ। इसको अच्छे तरीके से टाइट कर देना और यहाँ पे टैपिंग वगैरह करके अब ये जो टुकड़ा आपको बचा है ना, ये जो जॉइंट हमने किया है वायर सभी को, इनको क्या करना है, ये सभी को आप किसी एक खाली पाइप के अंदर डाल दें, ठीक है, जिसमें वायर ज़्यादा नहीं है। उसमें डालने के बाद जो एक वायर बचता है ये फ़ैन का न्यूट्रल हो जाता है। अब ये फ़ैन के अंदर काम आ सकता है। तो इस तरीके से हमने ज़्यादा वायर को वेस्ट नहीं किया और जितना वायर हमें चाहिए उतना स्विच बोर्ड में आ गया, जितना हमें चाहिए उतना लाइट बॉक्स में आ गया। तो इस तरीके से आप भी इलेक्ट्रिक का काम बड़ी आसानी से सीख सकते हो। ये तरीका जो मैंने आपको दिखाया बहुत आसान, बहुत जल्दी ये काम करने वाला तरीका है। तो गाइस, अगर आपको यह वीडियो अच्छे तरीके से समझ में आई है तो हमसे इसी तरह से जुड़े रहें और नेक्स्ट वीडियो आपके लिए आती रहेगी।